तो यहाँ पे जैसे कि आप सभी में से कई लोगों का सवाल था कि हम Chat gpt 4 को किस तरीके से फ्री में यूज़ कर सकते हैं और किस तरीके से हम इमेज को क्रिएट कर सकते हैं AI की मदद से। तो मैं बता दूं कि यहाँ पे जो लेटेस्ट Chat gpt में हमें अपडेट देखने को मिला है जी पी टी फोर ओ का, इसमें हमें फ़ोटो अपलोड्स के ऑप्शन देखने को मिलते हैं और यहाँ पे एक्सेस भी लिमिटेड ही है, तो यहाँ पे आप ज़्यादा कुछ चीज़ें नहीं कर सकते। पर यहाँ पे अल्टरनेटिव है कि आप bing browser की मदद से ये सब चीज़ें कर सकते हो। तो हम इस वीडियो में वही करने वाले हैं। हम यहाँ पे bing browser को यूज़ करेंगे और आपको बताएंगे कि Chat gpt के क्या क्या फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं इस ब्राउज़र में, और ये ब्राउज़र आपका टोटल काम कर देगा जो जो आपको चाहिए, चाहे इमेज क्रिएट करना हो, सर्च करना हो या फिर कोई भी AI रिलेटेड टास्क हो, यहाँ पे आप सब कुछ कर पाएंगे एडिशनल फीचर्स के साथ। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। मैं हूं Saoshyant, आप देख रहे हैं Tech Saoshyant, और अगर आपने हमारे चैनल पे तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो यहाँ पे आप सबसे पहले अपने फ़ोन में bing browser को डाउनलोड कर लीजिए और इसे ओपन कर लीजिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके का होम स्क्रीन आपको देखने को मिलेगा, Bing powered by A I G P T four. तो यहाँ पे जो हमारा bing browser है वो Chat gpt 4 के मॉडल पे ही काम करते हैं, यानी कि आपको सिमिलर एक्सपीरियंस देखने को मिल जाएगा इसे यूज़ करते वक्त। तो यहाँ पे फर्स्ट टाइम लोकेशन परमिशन मांगता है, आप चाहे तो देना चाहे तो दीजिए, नहीं तो मत दीजिए। यहाँ पे जैसे आप copilot पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे आपको use G P T four activated दिखाया हुआ रहेगा, यानी कि ये जो copilot है ये जी पी टी फोर के मॉडल्स को यूज़ कर रहा है, आपको सिमिलर आंसर स्पीड देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पे आपको जो क्वेश्चन है यहाँ पे आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं और यहाँ पे ये झट से जवाब दे देगा उस चीज़ को। आप चाहें तो यहाँ पे इमेज भी अपलोड कर सकते हैं और समराइज़ करवा सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे एडिशनल फीचर्स, अगर आप थ्री डॉट आइकन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टोन्स को भी यहाँ पे आप सेट कर सकते हैं, जैसे आप कन्वर्जेशन स्टाइल्स को यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं, जैसे आपको क्रिएटिव चाहिए, बैलेंस चाहिए, प्रिस्काइज। इसके अलावा यहाँ पे आप नोट्स ले सकते हैं Chat gpt को यूज़ करते वक्त। तो ये सब चीज़ें यहाँ कर सकते हो। और यहाँ पे अगर आप ऐप्स के सेक्शन में देखेंगे तो आपको एडिशनल टूल्स देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि एक्सप्लोर AI, या फिर आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे ऐप्स आपको देखने को मिलते हैं, कन्वर्टर, इमेज क्रिएटर, बहुत सारी चीज़ें। तो यहाँ पे हम एक्सप्लोर AI पे आ जाते हैं क्योंकि हम यहाँ पे AI की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखेंगे तो कई सारे AI के ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि एवेटार्स, AI पेंटिंग्स, या फिर देख सकते हैं फन, राइटिंग, या फिर गेम से रिलेटेड। तो देख सकते हैं यहाँ पे कई सारी कैटेगरीज है AI के, तो इन सब चीज़ों को भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। और मोस्ट ऑफ द चीज़ें फ्री है, यहाँ पे आपको ज़्यादा सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे हम इमेज जनरेट करना चाहते हैं तो हमें साइन इन करना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, आप copilot को फ्री में यूज़ कर सकते हैं, पर अगर आपको यहाँ पे इमेज जनरेट करना है तो आपको Microsoft अकाउंट के साथ साइन इन करना होगा। तो मैंने यहाँ पे साइन इन कर लिया और यहाँ पे इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ एक थ्री डी एवेटार बना के। तो यहाँ पे हमने प्रॉम्प्ट दे दिया है, तो देख सकते हैं यहाँ पे आप जैसे प्रॉम्प्ट दे देंगे थोड़ा टाइम लगेगा। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे आपको आपका इमेज जनरेट होके दिख जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे इसने इमेज जनरेट किया है और यहाँ पे इसमें भी आप एडिटिंग कर सकते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे आपको कई सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे एडिट करने के लिए। तो इन सब के हिसाब से आप अपने जो यहाँ पे जनरेट होता है इमेज उसे कस्टमाइज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे आप चाहे तो शेयर कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं डायरेक्ट इसे, या फिर आप शेयर भी कर सकते हैं। तो देख सकते हैं इस तरीके से आप यहाँ पे इमेज जनरेटर का यूज़ कर सकते हैं bing browser में, और ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो यहाँ पे टूल सेक्शन में आपको इमेज जनरेटर देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आप इमेज को और अच्छे से यहाँ पे जनरेट कर सकते हैं, यहाँ पे आप अच्छे से डिस्क्राइब कर सकते हैं अपने किसी भी प्रॉम्प्ट को। और यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे 14 बूस्ट देखने को मिल रहा होगा। तो यहाँ पे मैं पर डे बूस्ट देखने को मिलता है। तो इसी की मदद से हम इमेज को जनरेट करते हैं। अगर आपने इसे ख़त्म कर दिया तो आपको एक दिन वेट करना होगा जब तक ये रिन्यू नहीं होता है। तो इस तरीके से आप इमेज जनरेट कर सकते हैं फ्री में। और यहाँ पे अगर आप किसी भी चीज़ को सर्च करेंगे तो इसकी सबसे अच्छी बात है कि यहाँ पे हमें copilot देखने को मिलता है। और यहाँ पे आप AI रिलेटेड सवाल इसको यहीं पे पूछ सकते हैं, आपको यहाँ पे ऐप क्लोज करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, चाहे उस वेबसाइट से रिलेटेड हो या समराइज़ करना हो या कोई भी क्वेश्चन आपके मन में हो, तो यहीं पे आप इसी जगह पे कुछ भी पूछ सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आप देखेंगे तो हमें copilot के साथ साथ और AI टूल्स देखने को मिलते हैं, जैसे designer, vacation planner, cooking assistant, fitness trainer. और यहाँ पे आप इसका सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे Microsoft copilot का एक सब्सक्रिप्शन भी आता है जिसमें आपको बहुत सारे नए फीचर्स देखने को मिलते हैं। और इसकी प्राइसिंग टू थाउजेंड रुपीज़ है, तो काफ़ी ज़्यादा हाई है। तो हमारा जो काम है फ्री वाले में हो जाएगा। तो यहाँ पे फ्री में आप Chat gpt 4 को यूज़ कर पाएंगे और इमेजेस को भी जनरेट कर पाएंगे। तो ओवरऑल काफ़ी अच्छा ब्राउज़र है, तो एक बार इसे ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, आपका जो काम है वो बन जाएगा। जितनी आपकी ज़रूरत होगी उतना यहाँ पे आप फ्री वाले वर्जन से कर लेंगे। तो दोस्तों आज के वीडियो इतना ही है। आप आपको वीडियो पसंद आई हो, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और अगर अपने हमारे चैनल पे तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसके साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दीजिए ताकि आपको मिलते रहे ऐसे अमेजिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन। और मुझे नीचे कमेंट बताइए आपको वीडियो कैसी लगी और आप किन टॉपिक्स पे वीडियो करना पसंद करेंगे।